ओम स्यंति, ओम स्यंति, ओम स्यंति हमें बाबा ने बहुत बड़ा कारिय दिया, बहुत सुन्दा टाइटिल दिया, तुम विश्व के आधार मोडथो और उद्धार मोडथो सुक सुझ्यान की द्रस्ती से हम जानते हैं कि इस रस्ती की स्थिती का आधार हम माहनात्माओं की स्थिती है स्रस्ती में हम भून सुक है उसका आधार है हमारी सुक स्वरूप स्थिती जब हम बहुत पवित्र हैं तो ये सारी सरस्ती प्रकर्प्ती संपूर पवित्र है। याद करें, हम हैं कल्प व्रक्ष की जड़ें। जड़ों के द्वारा व्रक्ष को भोजन पानी सब कुछ जाता है। हम व्रक्ष की जड़ें हैं। हमारा एक एक संकल्प, हमारी इस्थिती, हमारी purity, हमारी खुशी सारी शृष्टी में पहुचती है एक वीजन बनाएं मेरे खिर के उपर ही कल्प रक्स है और जो हम सोच रहे हैं जो हमारे प्योर संस्कार हैं उनके vibrations एक एक पत्ते तक पहुच रहे हैं तो याद रखेंगे हम खुश तो सारा जहान खुश हमारे संकल्प महान हैं सक्ति साली हैं, पोजितिव हैं तो मानो हम स्रुष्टी की पालना कर रहे हैं और यदि हमारे संकल्प कमज़ूर हैं निगेटिव हैं, इंप्योर हैं तो माना हमारे द्वारा स्रुष्टी को बहुत negativity जा रही है हम अनेकों के दुखों का कारण बन रहे हैं इसलिए बाबा ने कहा तुम सभी पूरवज्जो तुम्हारे कुन्य कर्मों का बल सभी धर्मों की आत्माओं को मिलता है इसलिए उसका फल भी तुम्हें पड़म गुना मिल जाता है तो जरा जंतर मन में गुंती रहे हम साधारन नहीं हैं पूरवज्ज हैं कल्प रक्स की जड़े हैं हम बहुत जिम्मेदार आत्माएं हैं और फील करें कुछ देर के लिए जो विजन बनाया के हमारे सिद पर कल्प ठक्स है तो हमारे स्वामान के वाइब्रेशन जैसे कि सारे कल्प लक्स में उसकी एक डाल डाली में टैनियों में पत्तो तक जा रहे हैं, फैल रहे हैं, इससे हमें बहुत अच्छी अवेरनेस रहेगी, हमारे जीवन से साधारंता समाथ हो जाएगी, अलबेला पन समाथ हो जाएगा, क्योंकि जो आत्माएं बहुत जिम्मेदार होती हैं, वो अलबेले हो ही नहीं सकते, हम सब जानते हैं, हमें रात को दो बजे भी कोई कारिये करना हो, तो हम कितना चुस्त रहते हैं, तो आईए, हम अपने सुवमान में स्थित हो जाएगी, मैं इस जहान का नूर हूँ, कल्प रक्स की जडे हूँ, मुझे सब की पालना करनी है, तो अपना एक एक संकल्प, स्वमान, पालना का स्वरुप बना दें, हमारा हर संकल्प स्थि की पालना करें, सोचो, जब हमारे वाइब्रेशन्स, सारी स्थि की पालना कर सकते हैं, तो हमारे परिवार पर, हमारे आसपास के लोगों पर तो उनका कितना गहरा असर होगा तो आज का हमारा स्वमान रहेगा मैं विश्व की आधार मुर्तात्मा हूँ कल्पवक्ष की जड हूँ और जहान का नूर हूँ और ये विजन बना कर रखेंगे मेरे सिर के उपर ही कल्पवक्ष खड़ा है और मेरे योग-युक्ति स्थिती के वाइब्रेशन्स पूरे कल्पवक्ष में फैल रहे हैं तो इस्तर है आज सारा दिन हम कल्पवक्ष को भोजन, पानी, जल, अन सब कुछ देते रहेंगे और याद रखेंगे हम साधारन नहीं हैं बहुत बहुत महान हैं हमारी जिम्मेदारिया महान हैं बाबा की नजर हम पर है सोचो यदि हम साधारन और व्यर्थ में होंगे तो बाबा हमारे लिए क्या सोचेगा इकनी महान और जिम्मेदार आत्में कर क्या रहे हैं तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स ओम श्यंति